जैक काफी सालों से साइकल पर ओफिस जा रहा था मगर अब उसके पास काफी पैसे जमा हो गए थे ओए आप मुझे एक शानदार बाइक ले लेने चाहिए वो बाइक की दुकान पर पैसे लेकर जाता है और एक शानदार बाइक खरीद लेता है इसके बाद वो बाइक पर घर वापस आता है ओए बाइक पर सफर करने का तो अलगी मज़ा है वो मिठाई लेकर ओगी के कमरे में जाता है ओए मुना मैंने युग बाइक लिया होए ले मिठाई खा अरे वाँ क्या बात है भाईया बहुत-बहुत मुबारक हो इसके बाद जैक ओगी को बाइक की सेर करवाता है, घूंते फिरते शाम हो जाती है, और फिर वो वापस घर आ जाते हैं, जैक बाइक की चाबी रखता है और सो जाता है, अगले दिन जब वो बाइक को स्टार्ट कर रहा होता है, तो उसकी बाइक स्टार्ट नहीं होती, वो है हो जाता है जब वो टैंकी का ढखकन खोलता है तो उसमें जरा भी पैट्रोल नहीं होता ओए कल ही तो मैंने टैंकी फूल करवाई थी होई सारा पैट्रोल कहां गया होई फिर वो सोचता है कि यह जरूर उन कोक्रोचिस का काम होगा जैक किचन में जाता है तो उसे पपलू जैक को यकीन हो गया था के इसमें कोक्रोचिस का कोई हात नहीं अगले ही दिन जब वो दुबारा टैंकी का धकन खोलता है तो पैट्रोल फिर से गाइब होता है जैक हैरान रह जाता है कि आखिर इतना पैट्रोल कहां गया इस बार वो ओगी के पास जाता है ओए मुन्ना कहीं तूने तो मेरी बाइक से पैट्रोल नहीं निकाला हो है नहीं भईया बहला मैं क्यों पैट्रोल निकालूंगा इसके बाद जैक वहां से चला जाता है वो अपने कमरे में बैठा ये सोच ही रहा था तब ही उसके दिमाग में एक आईडी आता है वो अपने घर के बाहर एक दरख्त पर सीसी टीवी कैमरा लगा देता है ताके वो चोर को पकड़ सके जैसे ही रात के बारां बज़ते हैं तो जैक स्क्रीन में देखकर तंग रह जाता है और ये कहां से आ गया जैक वहां जाता है तो ओगी नीम में बाइक के साथ खड़ा होता है उसने टैंकी में एक पाइप लगा रखा था वो पाइप से पेट्रोल पीने ही वाला था जैक उसे धक्का देता है और वो नीचे गित जाता है जैसे ही योगी की आँख खुलती है तो उसके अंदर से एक चुड़ैल की रूह निकलती है जैक समझ जाता है कि ये सब उस चुड़ैल का काम है मुझे पेट्रोल पीने दो, वरना मैं मर जाओंगी यही तो मैं जाता हूँ, तू मर जा जैक समझ जाता है कि इससे छुटकारा कैसे लेना है वो ओगी को लेकर फोरण बाइक पर दूर चला जाता है जबके पेट्रोल ना मिलने की वजा से उस चुड़ायल को आग मिद जाती है